Hello and welcome students in Sankalp series in which we were discussing about the previous year questions. पूछे गए थे आपसे NTSE examination अलग अलग स्टेट्स में। ऑलरेडी संकल्प के हमने 7 लेक्चर्स देख लिए हैं, ये 8वां हमारा लेक्चर है। इसमें फिर से हम वही डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि अभी इकोनॉमिक्स चल रही है। ऐसे ही सारे मिलेंगे आपको, don't worry. अभी तक हमने इकोनॉमिक्स से प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चंस पूछे थे, मैक्सिमम क्वेश्चंस उसमें से हमने देखे हैं, ठीक है। इसमें अमूमन जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो डेवलपमेंट वाले चैप्टर में से आ रहे हैं, सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी वाले चैप्टर में से आ रहे हैं, कुछ मनी एंड क्रेडिट में से भी हैं। केवल इतने से ही नहीं है, और भी बहुत सारे हैं, ठीक है। बट हमने सबसे पहले इकोनॉमिक्स लिया है। अभी हम नेक्स्ट इसके 130 180 के समथिंग कुछ क्वेश्चन हैं, उसको कंप्लीट करने के बाद में हम कोई दूसरा सेक्शन उठाएंगे क्योंकि तुम बोर हो रहे होंगे, मुझे पता है। सो एक बार इसको ख़त्म करेंगे पहले अपन। चलिए तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमने 150 क्वेश्चंस तक मेरे हिसाब से देख लिए हैं, है ना। 150 के बाद में उसके आगे बढ़ते हैं अपन। Okay, so shall we start, करें शुरू। थोड़ा सा अरेंजमेंट कर लेते हैं और फिर बढ़ते हैं अपन आगे। 140 क्वेश्चंस तक हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 150, ठीक। चलिए क्या कहता है 150, let's see. इसने बोला कि मनी को कितने स्टेजेस में, how many stages are there, जिसके थ्रू मनी को हम, मनी जिसमें इवॉल्व होती है, मनी जिसमें हम देख सकते हैं, मनी को जिसके अंदर मतलब आप इंप्रेसिवली देख सकते हो। तो क्या ये 3 स्टेजेस हैं, 4 है, 5 है और 6 है। देखो मनी एंड क्रेडिट वाला सिचुएशन है, ठीक है। और इसको समझने के लिए थोड़ा सा ज़रूरी आपको ये पता हो कि मनी के कितने एक्चुअल स्टेजेस हैं। तो मैक्सिमम टाइम पर अगर हम इसको कंसिडर करते हैं तो बहुत सारे बच्चे आप में से कहेंगे सर ये मनी के टाइप पूछ रहा है, मतलब कितने टाइप से मनी हमें दिखती है। तो कुछ कहेंगे कि प्लास्टिक मनी है, मेटेलिक मनी है, मेटेलिक फॉर्म में होती है, प्लास्टिक फॉर्म में होती है, पेपर फॉर्म में होती है। 3 तो हम जानते हैं, ठीक है। आजकल वैसे डिजिटल मनी भी आती है, ठीक है। सो यहाँ पर लेकिन अगर हम कोर्स के हिसाब से और इकोनॉमिक्स के हिसाब से बात करें, वैसे तो क्लास 12th में पूछा जाता है ये, अगर इसके हिसाब से बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 2 टाइप का, एक होता है बेटा कमोडिटी, कमोडिटी मनी, ठीक है, जो आपने बार्टर सिस्टम में देखा था कि आपने कोई चीज़ दे दी उसके बदले में कोई चीज़ ले ली, तो वो भी एक तरीके से मनी का काम ही करती है। और एक इसके अलावा आती है आपके क्रेडिट मनी।
क्रेडिट मनी का सीधा सा सिंपल सा कंसेप्ट है कि जैसे आपके पास में फ्यूचर पेमेंट्स के लिए, फ्यूचर कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने के लिए कोई पर्टिकुलर एक मतलब एक मनी आपके पास में रिजर्व हो जाती है, उसको आपने क्रेडिट मनी कहा होता है। मतलब आप इसको ऐसे समझें कि फ्यूचर पेमेंट आपको करना है, अगर आपने वो पर्टिकुलरली सेगमेंट यूज़ किया है तो आपको हार्ड कैश नहीं देना पड़ेगा। आप इसको और थोड़ा सा समझने के लिए ऐसे कह सकते हो कि आपके पास में पॉइंट्स मिलते हैं किसी चीज़ के लिए, और वो जो पॉइंट्स हैं आप उसको जब अवेल करते हैं तो आपको पैसा नहीं देना पड़ता है, वो डिस्काउंट हो जाता है। तो एक तरीके से आपके थ्रू गेन किया हुआ पैसा ही होता है, तो उसको आपने क्या कहा होता है, क्रेडिट मनी। ठीक है, क्रेडिट मनी क्या है कि फ्यूचर में आपको पता होगा थिएटर्स वगैरह में आप जाते हैं तो आपको फिर वहाँ पे आपके पास में कॉइन्स होते हैं, उन कॉइन्स को यूज़ करते हुए आप पैसा रिवील करवा सकते हो। तो यहाँ पे तीन टाइप का तो ऑलरेडी तुम जानते थे, मेटालिक फॉर्म में जैसे कॉइन्स, प्लास्टिक फॉर्म में जैसे हमारे कार्ड्स, और पेपर फॉर्म में जैसे हमारे बैंक नोट्स। इसके अलावा कमोडिटीज़ जो बार्टर सिस्टम में हम एक्सचेंज कर रहे हैं, और यहाँ पे जो क्रेडिट मनी है, लाइक जो आपने ऑलरेडी फ्यूचर के लिए रिजर्व रख लिया, उसको आपने यहाँ पे मनी कंसिडर किया। सो इसके हिसाब से हमारे पास में कितने टाइप्स हुए, 5 टाइप्स। अच्छा, ये क्वेश्चन पूछा गया था बेटा 2019 में आसाम के अंदर। होपफुली आपने आंसर सही किया होगा। ये क्वेश्चन अच्छा है तो आप दिमाग में जरूर रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है, इनमें से रूरल एंड अर्बन माइग्रेशन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या है? अगर कोई पर्सन रूरल एरिया से या अर्बन एरिया से माइग्रेट होता है तो उसके लिए करेक्ट एक्सप्लेनेशन इसमें से क्या होगा, मतलब वो माइग्रेट क्यों होता है? आंध्र प्रदेश 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए, पहला ये रीजन बताता है कि माइग्रेशन होता है कि आप जिस एरिया में रह रहे हैं वहां पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत कम है। This is the reason कि you are being migrated. ठीक है, आप माइग्रेटेड हो रहे हैं। तो क्या ये रीजन है? बिल्कुल, आपके पास में अपॉर्चुनिटी नहीं है रूरल एरियाज के अंदर ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट की, सही बात। दूसरा, माइग्रेशन होता है, migration does not necessarily involve movement of all the member of the family, ये भी ठीक है। माइग्रेशन का मतलब ये बिल्कुल कतई नहीं है कि सारे मेंबर फैमिली के मूव कर जाएं, नहीं, ऐसा नहीं होता। बहुत सारे लोग जो यंगर हैं, जिनको पता होता है, जिनके पास में वेल्थ है, नॉलेज है, तो वो दूसरे प्लेसेस में जाके शिफ्ट होना चाहते हैं, या तो वो एडजस्ट नहीं हो पाते या ज़्यादा समझदार हो जाते हैं, विदेशों में चले जाते हैं। तो ये बात भी सही है इसकी। एंड the third thing कि they have the greater exposure to the new ideas in cities and try to challenge the Older notions in village, मतलब वो प्रॉब्लमेटिक फील करते हैं पुराने नोशंस में रहने पर, और उनके पास में नए आइडियाज़ होते हैं, नई सिटी में जाकर के वो अपने आप को और एक्सपोजर देना चाहते हैं। ये बात भी सही है। अब इसने क्या बोला, इनमें ने बोला कि करेक्ट इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा, तो सारे ही सही हैं, तो ABC वाला मेरे हिसाब से ठीक होगा। अगर आपने ABC B option को चूज किया था तो आप करेक्ट हैं। नेक्स्ट इसने कहा कि पॉपुलेशन चेंज का सही फॉर्मूला क्या है, आंध्र प्रदेश 2019, मतलब आंध्र प्रदेश वाले दोनों क्वेश्चंस इजी आए हैं 2019 में। देखो इसने क्या बोला है कि पॉपुलेशन चेंज का सही फॉर्मूला कैसे होगा, number of birth minus number of migrants, number of birth minus number of, ये वाला बिल्कुल गलत होगा। देखो ऐसे समझो, पॉपुलेशन चेंज आप कैसे पता चलाओगे। देखो मैंने कहा यहां पे 10 लोग थे, अब वो 20 हो गए, पॉपुलेशन चेंज कितने की हुई, 10 की हुई, सही बात है ना। तो इसका मतलब यहां पर टोटल नंबर आपको रखना है जितने प्रेजेंट थे उस टाइम पर, यहां पर टोटल नंबर लेकर आना है जो प्रेजेंट है इस टाइम पर, और यहां पर जो बदलाव हुआ है वो उसको माइनस करने पर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो समझो यहां पर इसने क्या कहा, आप टोटल नंबर लेकर आओ जो पहले वहां मौजूद थे उस टाइम पर, जिसको आप कंपेयर करना चाह रहे हो या बेस बनाना चाह रहे हो। तो यहां पर अगर ऑप्शन देखो, पहला ऑप्शन तो गलत हो गया, इसका मतलब यहां पर थोड़ा सा देखना पड़ेगा आपको। चलो इसने कहा number of birth plus number of in migrants, number of तीनों में ही कॉमन है, तो ये वाला ऑप्शन मतलब ये वाला पॉइंट तो एस्पेक्ट तो बिल्कुल करेक्ट है, चलो मान लिया ये भी हमने। इसने कहा कि नंबर ऑफ बर्थ जितने लोग पैदा हुए, ठीक है, जो बर्थ जितने पैदा हुए, ठीक है, और जितने लोग ऐड हुए, जितने बाहर से आके यहां पे ऐड हो गए, जितने भी माइग्रेंट्स थे वो ऐड हो गए, इससे हमें टोटल नंबर मिल जाएगा, ठीक। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेस करना है, तो यहां पे प्लस वाला ऑप्शन भी गलत हो गया हमारे लिए, प्लस वाला ऑप्शन भी गलत हो गया, देखो यहां प्लस दिख रहा है, नहीं। अब ये दो ऑप्शन बी या सी में से अब हमें क्या करना है, अब जितने लोग एट प्रेजेंट है, अब एट प्रेजेंट कैसे निकालेंगे हम, तो देखो ऑप्शन दिख रहा है, देखो यहां साफ साफ, नंबर ऑफ डेथ कितने लोग मर गए, नंबर ऑफ डेथ, ठीक है, और इसके साथ साथ नंबर ऑफ आउट माइग्रेंट्स, इसमें से कितने लोग निकल गए, सही है, यहां पर, और इसमें जोड़ दो कितने लोगों को, नंबर ऑफ जो यहां से निकल गए हैं, तो ऑटोमेटिकली इन दोनों को जब आप सब्सट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास एक नंबर आ जाएगा जो कि करेक्ट आपके चेंजेस को बता देगा। भाई देखो इसमें से जितने गए उसको अलग निकाल दो, उस टाइम पर जितने थे उनको जोड़ दो और टोटल अगर माइनस करेंगे तो आप आपके पास में एक्चुअल सम आ जाएगा। सेम वैसे ही कि आपके पास में एक्चुअल में कितने हैं आपके पास एट प्रेजेंट और पहले कितने हुआ करते थे, उसमें जो बदलाव आया है उसको हमने क्या कहा है, पॉपुलेशन चेंज। मेरे हिसाब से यहां तक तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर अपन बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 154। 154 कहता है कि in under developed countries most of the labour force are generally engaged in West Bengal. 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन। अब देखो कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा है इसने कि अगर अंडर डेवलप्ड कंट्रीज के बारे में बात करें तो वहां पर मैक्सिमम जो लेबर होती है वो कहां पर इंगेज होती है, क्या वो इंडस्ट्रीज में होती है, क्या वो सर्विस सेक्टर में होती है, क्या वो एग्रीकल्चर में होती है, बैंकिंग सेक्टर में होती है। सबसे पहले गलत ऑप्शन काट दिया हमने, यहां पर बैंकिंग सिस्टम नहीं आएगा। अब इसने बोला कि कौन सा सेक्टर दूसरा होगा, तो यहां पर इंडस्ट्रियल सेक्टर भी नहीं होगा, अदरवाइज तो डेवलप्ड हो जाते। सर्विस सेक्टर में अमूमन देखा जाता है, लेकिन इसने मोस्ट पूछा है तो आपको जाना पड़ेगा एग्रीकल्चर सेक्टर के साथ। वेस्ट बंगाल 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन। नेक्स्ट इसमें बोला 155 में कि which of the following taxes follow the ability of pay principle, कि जितना पे करोगे उतना आपको मतलब उस पर टैक्स देना है। मतलब ऐसा है कि जो आपने खरीदा उस पर टैक्स दो, ठीक है। लास्ट पर्सन से टैक्स लिया जाता है, मतलब कंज्यूमर से टैक्स लिया जाता है कि पे प्रिंसिपल, पे करोगे तो टैक्स देना है। तो यहां पर वेल्थ टैक्स, जितनी आपकी संपत्ति है उस पर आपने टैक्स दिया। एंटरटेनमेंट टैक्स, मतलब आप कोई भी मनोरंजन कर रहे हैं उसके बदले में tax. Excise tax export import पे, और ये सबसे बढ़िया है, सबसे सटीक आंसर होगा इसका जीएसटी। जीएसटी आजकल तो ये सभी सुनते होंगे ना, 2020 में इसलिए ज़्यादा प्रोमिनेंट होगा क्योंकि उस टाइम पर जीएसटी में बदलाव हुए, जीएसटी इंट्रोड्यूस हुआ, सो यहाँ पे जीएसटी क्वेश्चन दिया होगा जीएसटी से रिलेटेड, ठीक है। ये डायरेक्ट टैक्स है। In which of the following is not a function of commercial bank, इनमें से कॉमर्शियल बैंक का क्या फंक्शन नहीं है। वेस्ट बंगाल 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन कि ये डिपॉजिट्स पब्लिक से कलेक्ट करता है, बिल्कुल करता है। लोगों को लोन देता है, बिल्कुल देता है। इशू करता है बैंक नोट्स, नहीं, वो तो आरबीआई करता है, ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। और working as an agent of client, बिल्कुल ठीक है, जिससे पैसा लेना है, जिसके पास सरप्लस है उससे लिया, और जिसको पैसा देना है, जिसके पास नीड है उसको दिया, तो बैंक एक तरीके का एजेंट है, मीडिएटर है। तो यहां पर ये ऑप्शन भी हमारे लिए सही हो गया, लेकिन गलत ऑप्शन हमें मिल गया। 156 option number C, West Bengal 2020। Next question कहता है कि what was the principal object of first 5 year plan in India. First 5 year plan फर्स्ट 5 ईयर प्लान की शुरुआत 1951 के बाद से, ठीक। तो फर्स्ट 5 ईयर प्लान में क्या हुआ, 51 से 56 के बीच में आया था और मेन ऑब्जेक्टिव था फर्स्ट वाले का एग्रीकल्चर। क्या इसमें एग्रीकल्चर है? नहीं है। दोबारा देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन, शायद गलत पढ़ा अपन ने। What was the prime objective of first 5 year plan in India? Development, हाँ एग्रीकल्चर है, अपन ने ढंग से पढ़ा नहीं, ऑप्शन में होता है, ये ह्यूमन एरर है। देखो ऐसे ही हमने क्या किया, ऊपर का डेवलपमेंट पढ़ लिया, केवल एग्रीकल्चर पे गए नहीं हम, इसलिए हमें दोबारा पढ़ना पड़ा। टाइम टेकन प्रोसेस हो जाता है कई बार, तो क्वेश्चन को हमेशा अच्छे से पढ़ो, ठीक है। तो हाँ बिल्कुल एग्रीकल्चर। सेकंड वाले का क्या था? सेकंड वाले का था आपका इंडस्ट्रीज, ठीक है। थर्ड 5 ईयर प्लान के अंदर वापस से हम दोनों के डेवलपमेंट को एक साथ लेके चल रहे थे, एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रीज, ठीक है। तो थर्ड वाले तक आपको एटलीस्ट याद रखना है। ये यूपी के अंदर पूछा हुआ क्वेश्चन था 2020 का। एक बच्चे का कमेंट भी आया था कि सर हरियाणा के क्वेश्चन ज़्यादा नहीं है। कोई बात नहीं बेटा, हरियाणा वाले सीरीज में बिल्कुल ही अलग लेकर आ जाऊंगा, उसके पूरे पेपर को सॉल्व कर लेंगे, आप चिंता मत करो, ठीक है। कमेंट आते रहते हैं आप लोगों के, हमें बहुत अच्छा लगता है जब हम आपके कमेंट पढ़ते हैं। इसका मतलब हमें बहुत फील होता है कि आप लोग देख रहे हैं, तो हमें थोड़ा मोटिवेशन भी मिलता है। नेक्स्ट तमिलनाडु में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि development of a country is determined by the World Bank. Tamil Nadu 2020, World Bank के हिसाब से कोई कंट्री डेवलप्ड है, डेवलपिंग है या लेस डेवलप्ड है, उसको किस बेस पे तय किया जाता है? क्या ये पर कैपिटा है, क्या ये लिटरेसी रेट है, क्या ये हेल्थ स्टेटस है, या ऑल ऑफ the above? देखो World Bank monetary point of view से देखता है, और ये बात ऑलरेडी जब तुमने चैप्टर पढ़ा था तो तुम्हें पता चल गया था कि वर्ल्ड बैंक हमेशा डेवलपमेंट वाले चैप्टर में था कि पर कैपिटा इनकम को फोकस करता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर अगर ऑप्शन ए के साथ जाते हैं, तमिलनाडु वालों ने अगर ए किया होगा तो सही है। नेक्स्ट बोल रहा है ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था इंडिया में कब? ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत याद करो, ये वाला क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी तुम्हें पहले बता दिया है। ऑप्शन ए के साथ अगर आप जा रहे हैं तो आप बिल्कुल राइट हैं। 66 67, अगर थोड़ा सा इसके आइडियाज के ऊपर बात करें तो 1960 से इसके आइडियाज डेवलप हो चुके थे। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं। ये कहता है कि उस नेशन को इसमें से पहचानो जो नेशन बेसिकली मिक्स इकोनॉमी को फॉलो करता है। तो इनमें से आपके सामने चार ऑप्शन है, चाइना, इंडिया, जापान और फ्रांस। राजस्थान 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन। इनमें से चाइना जो है वो सोशलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करता है, इंडिया मिक्स इकोनॉमी को फॉलो करता है, तुम जानते हो। जापान भी कैपिटलिस्ट, जापान कैपिटलिस्ट को करता है और फ्रांस कैपिटलिस्ट को करता है, ठीक है। तो यहां पर ऑप्शन हमारा बी करेक्ट होगा, इंडिया मिक्स इकोनॉमी, जहां पे सोशलिस्ट एंड कैपिटलिस्ट इकोनॉमी दोनों फॉलो की जाती है। हालांकि इन दोनों नेशंस में भी कुछ हद तक मिक्स इकोनॉमी है, बट ज्यादा तवज्जो जो दिया जाता है वो कैपिटल को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछते हैं कि इनमें से Which of the following principal organs of the United Nation is not headquarter at New York? New York City में इनमें से कौन से यूनाइटेड नेशन के जो ऑर्गन्स हैं उसका हेडक्वार्टर नहीं है? Okay, General Assembly New York City, Security Council New York City, Economical and Social Council भी New York City, Court of Justice, ICJ, ICJ कहाँ है? ICJ है नीदरलैंड्स में, ठीक है। हैग नाम का एक जगह है, हैग, वहां पर नीदरलैंड्स के अंदर ICJ है, ठीक है। तो इसके साथ आपको जोड़ना है, उड़ीसा 2020 के अंदर आपको ये क्वेश्चन मिला था, तो नीदरलैंड्स। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा, इनमें से किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का ये लोगो है? देखो इस तरह का क्वेश्चन आ जाए ना तो मैक्सिमम टाइम लोगों के अंदर ही उसका आंसर होता है, मैक्सिमम टाइम लोगों के अंदर ही उसका आंसर होता है। ओके, सो देखिए इसमें बोला है कि आप लोगो पहचाने किसका है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, आशियांस का, एपेक का या ओपेक। ओके, देखो ओ, ठीक, पी, ई और सी, राइट आंसर मिल गया हमें डी ऑप्शन। ये क्वेश्चन महाराष्ट्र में पूछा गया था, अच्छा क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन, ठीक, महाराष्ट्र, तो डी ऑप्शन के साथ अगर आप जाते हैं तो सही है। नेक्स्ट, केरला 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन किसी कंट्री का क्या होता है? Option A, the total sum of the values of all primary, intermediate and final goods and services, ठीक है, ये भी ठीक है, एक ऑप्शन गलत है बस इसमें। The sum of the values of all primary and the final goods and services, okay, इसमें भी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। The total sum of the values of final goods and services produced during the current year, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्यों सही है? देखो हम फाइनल प्राइमरी की बात नहीं करते, प्राइमरी करोगे तो फाइनल में डबल डबल बार काउंट नहीं हो जाएगा। इधर प्राइमरी था, फिर मिड में काउंट कर लिया और फिर फाइनल में काउंट कर लिया। तो यहां पर बिल्कुल सही है कि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज का वैल्यू आप पता करें करंट ईयर में कितना है, ये ठीक हो जाएगा। तो ऑप्शन सी सही होगा केरला में। देखो इसको ऐसे समझो कि एक लकड़ी का कट्ठर था, मतलब जो भी कहते हैं उसको ट्रंक था, ठीक है। एक आदमी ने इसको क्या किया, प्लाईज में कन्वर्ट किया। मैं हमेशा यही एग्जांपल देता हूं, प्लाईज में उसने कन्वर्ट किया, ठीक। प्लाईज में कन्वर्ट करने के बाद में यहां पर उस प्लाई वाले ने कारपेंटर को बेच दिया, कारपेंटर ने इसको सोफा बना दिया, इसको सोफे में तब्दील कर दिया। ठीक, अब समझो, ये बेचा 500 रुपए में, ये बेचा 1500 रुपए में और ये बेचा 5000 रुपए में। सही बात। अब मैंने कहा अगर मैं ऐसे कहूं तो प्राइमरी क्या था, लकड़ी जो नेचर से मिली, इंटरमीडिएट था ये प्लाईज, एंड फाइनल गुड था ये सोफा। तो ऐसे 5000, 1500 और 500 रुपए जोड़ दोगे क्या, इसको जीडीपी कहेंगे आप? नहीं, आप क्या करेंगे कि टोटल क्या रहा, फाइनल प्रोडक्ट क्या रहा, कितने का रहा, 5000 रुपए का, तो जोड़ोगे आप, तो इसको जीडीपी कहा गया है। यह है केरला 2020 में पूछा हुआ question. HDI is indexed on basis of, HDI को किन बेसिस पर काउंट किया जाता है? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में सिंपल सी बात है, क्या क्या चीजें ऐड करता है, क्या क्या चीजें पूछता है, ये बोल रहा है। ठीक है भाई, बताते हैं। Health, education status and GDP, per capita income, environment and health, average income, health and educational status. देखो भाई, पर कैपिटा इनकम तो आता है, हेल्थ भी आता है, एजुकेशन भी आता है, ये तीनों चीजें। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में यही चीजें हैं, जीडीपी का कोई लिंक नहीं है, तो ऑप्शन सी सही होगा। इसके अंदर क्या हो गया, एनवायरमेंट, एनवायरमेंट नहीं पर क्या, यहां पर ह्यूमन डेवलपमेंट की बात कर रहा है तो एनवायरमेंट आप इसमें कनेक्ट नहीं कर सकते। ठीक, तो ऑप्शन सी मेरे हिसाब से ये केरला 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट पे अगर अपन बात करें तो देखो नेक्स्ट क्या कहता है। नेक्स्ट कहता है कि choose the correct group of direct tax. Direct tax क्या होता है, जो सीधी सी बात है, तुमसे डायरेक्टली चार्ज किया जाता है, कंज्यूमर से डायरेक्ट चार्ज किया जाता है। इनडायरेक्ट टैक्स वो होता है जो आपसे इनडायरेक्ट फॉर्म में लिया जाए, सीधी सी भाषा में इसको समझ लो। अब इसने कहा है कि इनमें से करेक्ट ग्रुप कौन सा होगा, corporate tax, wealth tax, central excise tax, service tax, income tax, stamp duty, service tax, export, the value added taxes, service tax, corporate tax, export tax, income tax, corporate tax, wealth tax या कैपिटल गेन टैक्स। इसको समझने के लिए एक इसमें अगर तुम पूरा नहीं समझ पाओ तो याद रखना, जो इनकम पे टैक्स तुम दे रहे हो, जितना तुमने कमाया है ना, कमाने के बाद में उतना उसके लगभग जो भी सरकार के नॉर्म होते हैं उसके हिसाब से आप टैक्स फिल करते हो, वो तो डायरेक्ट टैक्स हुआ। अब देखो इसमें से सबसे पहले तो आप इनकम टैक्स वाले ऑप्शंस को चूज कर लो। ऑप्शन डी में इनकम टैक्स है, ऑप्शन बी में भी इनकम टैक्स है, सही बात। अब देखो, अब यहां पर है डायरेक्ट टैक्स पूछ रहा है, चलो ये भी बात सही है। स्टैंप ड्यूटी मान लिया, एक्सपोर्ट टैक्स जो होता है ना, एक्सपोर्ट टैक्स का मतलब आपने एक्सपोर्ट करना है किसी चीज़ को, बट आप वो चीज़ तो उससे लोगे ना, उस पर्सन से लोगे ना बेटा, जो पर्सन मतलब ये मान के चलो आपका प्रोडक्ट बाय कर रहा है, ठीक। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट टैक्स इसका फॉर्म नहीं होगा। जितनी आपने वेल्थ कमाई उतने पे टैक्स दो, जितना आपने पैसा कमाया। सोचो आपको शेयर मार्केट में मुनाफा हुआ, 10 रुपए की चीज़ 10 लाख या करोड़ की होगी, तो उस पर जितना आपने वेल्थ क्रिएट किया, कैपिटल क्रिएट किया, उस पर टैक्स देना है। वेल्थ आपकी जितनी बढ़ गई और कॉर्पोरेट टैक्स जितना आपका बिजनेस चल रहा है। तो ऑफकोर्स ऑप्शन डी इसमें से सबसे सही होगा, ठीक है। ऑप्शन डी के साथ अगर आप जाते हैं तो सही होंगे आप। यहाँ पर ऊपर वाले बी में गलती हो जाएगी। कर्नाटका में पूछा था, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। Read the given statement and identify the correct option related to all of them. Karnataka 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि इन स्टेटमेंट्स को पढ़ें और आइडेंटिफाई करें कि इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा। Okay, so it is related to the financial institution, financial institution finance market से है। इसका मतलब यहाँ पे मुझे एक चीज़ तो गलत दिख रही है डायरेक्टली, स्टॉक मार्केट, तो यहाँ पे स्टॉक गलत हो गया। Financial institution which deals with the short term funds in the economy, correct. This type of market arranges funds for working capital. Okay, here is the high rate, here is the rate of interest is high, जहां पे इंटरेस्ट रेट हाई होता है। Okay, the funds can be borrowed from this market for a short time period. Okay, देखो कैपिटल फॉर्मेशन या कैपिटल मार्केट में लॉन्ग टर्म होगा, नो डाउट, यहाँ पे लॉन्ग टर्म होता है, ठीक है। यहाँ पे ये गलत हो गया ऑप्शन हमारा, ये भी गलत हो गया। मनी मार्केट इसका राइट आंसर हो सकता है, क्यों हो सकता है दोबारा सुने। शॉर्ट, पहली बात तो हर जगह पर ये पैसे से डील कर रहा है। दूसरी चीज यहाँ पे ये शॉर्ट टर्म के लिए होता है। दूसरी चीज इंटरेस्ट रेट हमेशा हाई होता है, लॉन्ग टर्म में इंटरेस्ट रेट कम होगा, शॉर्ट टर्म के लिए इंटरेस्ट रेट ज्यादा होगा। ये भी बात इसके लिए करेक्ट बैठ रही है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ओपन मार्केट के अंदर ऐसा सेगमेंट आपको देखने को नहीं मिलता कि आप वहां से पैसा उठा सको, ऐसा नहीं होता। ट्रेड जरूर होता है ओपन मार्केट में। तो यहां पर राइट ऑप्शन होगा सी, और ये कर्नाटका में पूछा गया 2020 में। नेक्स्ट ऑप्शन पूछता है कि इनमें से करेक्ट सीक्वेंस आपको बताना है, करेक्ट सीक्वेंस आपको बताना है इनमें से कि ट्रू फॉल्स है कि नहीं, ठीक है। मतलब यहाँ पे चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं और चारों स्टेटमेंट का ट्रू और फॉल्स आपको बताना है। Okay, the Food and Agriculture Organization was founded in 1945, correct है, ये वाला ट्रुथ है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जिनेवा में है, ये भी ट्रुथ है।
UNICEF received the Nobel Prize in 1965। Okay, ये भी लगभग ठीक ही है, मुझे जहां तक याद आ रहा है 1965 ही होना चाहिए इसका। Headquarter the head office of International Labour Organization, ये जिनेवा में है, ये भी सही है, मैक्सिमम जिनेवा में ही है। तो यहाँ पे एक थोड़ा सा मुझे इसमें कंफ्यूजन है। ओके, तो अगर फॉल्स है क्या एक बार देखो, ट्रू ट्रू फॉल्स ट्रू है क्या कहीं? ट्रू ट्रू फॉल्स ट्रू नहीं, ट्रू ट्रू फॉल्स ट्रू नहीं है, तो सारे ट्रुथ जरूर हैं अपने पास में ऑप्शन ए के अंदर, तो यहाँ ये वाला ठीक हो सकता है। ठीक है, अगर यहाँ पे फॉल्स होता तो मैं थोड़ा सा कंफ्यूज होता, बट ऐसा है ही नहीं, तो क्यों दिमाग लगाना, ऑप्शन ए के साथ जाओ, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें कि which is considered to be the one of the most important attributes for the comparing development of country. किसी भी कंट्री को अगर आपको कंपेयर करना है तो इनमें से सबसे सटीक तरीका इसमें से कौन सा होता है? देखो यार, health and education, infrastructure, growth of technology, ये प्राइमरी तो नहीं बोला जाएगा, सबसे इंपॉर्टेंट तो इसमें पर कैपिटा इनकम या एवरेज इनकम ही होता है, क्योंकि ये चीज हम ऑलरेडी देख चुके हैं। कैसे? ऐसे समझो कि यहां पर एक आदमी 50,000 कमा रहा है और यहां पर एक आदमी 10,000 कमा रहा है। आपसे मैं पूछूं कि इनमें से सबसे ज्यादा वेल्दी कौन होगा या किसके पास प्रॉस्पेरिटी ज्यादा होगी, तो आप कहेंगे सर 50,000 वाला ज्यादा है। ठीक, ऑब्वियसली सबको देखने में पहली बार ऐसे लगेगा, बट अगर मैं कहूं कि 50,000 वाले की फैमिली के अंदर 10 मेंबर हैं और 10,000 वाले की फैमिली में 2 मेंबर हैं, तो यहां पर इसकी एवरेज इनकम आ गई 5,000 और इसकी भी एवरेज इनकम आ गई 5,000। सही बात? ओके, तो यहां पर आंसर मिल गया हमें कि आप केवल वेल्थ को देख करके कंपेयर नहीं कर सकते कंट्रीज को, इसका मतलब होगा कि और भी फैक्टर होंगे। तो सबसे सटीक तो यहां पर एवरेज इनकम ही निकलती है, जिसको आप पर कैपिटा इनकम कहते हैं। तो पर कैपिटा इनकम के हिसाब से अगर आप जज कर रहे हैं किसी कंट्री को या मेजर कर रहे हैं और कंपेयर कर रहे हैं दो कंट्रीज के बीच में, तो आपका जो जवाब होगा वो सही हो सकता है। चलिए, इसने कहा नेक्स्ट क्वेश्चन में, थोड़ा सा ये क्वेश्चन मुझे अटपटा सा लग रहा है, देखते हैं भाई क्या है क्वेश्चन, एक बार इसको पहले साफ करते हैं। ओके, सो कहता है ये क्वेश्चन कि the graph shows the distribution of employment in concentric circles. Okay, concentric circles के अंदर दिए गए इन सेटअप्स को देखते हुए आपको एम्प्लॉयमेंट का डिस्ट्रीब्यूशन बताना है। ओके, इसका मतलब हो गया सबसे बीच में होगा प्राइमरी सेक्टर, टर्शियरी सेक्टर फिर सेकंड नंबर पे, और सेकेंडरी सेक्टर सबसे ज्यादा। कौन सी कंट्री है जहां पे सेकेंडरी सेक्टर मतलब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर सबसे ज्यादा है? ओके, टर्शियरी सेक्टर दूसरे नंबर पे आता है, प्राइमरी सेक्टर सेंट्रलाइज्ड है, सबसे ब्रॉडर है सेकेंडरी सेक्टर। इसने कहा है कि which among the following state in India capable with the graph of size of circles representing the size of representative sectors। इसने देखो सिंपल से इस क्वेश्चन में कहा है कि हिमाचल 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है और ठीक क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। बोलता है कि प्राइमरी सेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है पी के थ्रू, सेकेंडरी एस और टर्शरी, ये हम जान चुके हैं। इनमें से भारत का कौन सा वो स्टेट है जिसके अंदर इस ग्राफ के हिसाब से ही वहां पे सेक्टर्स डिवाइडेड है, मतलब जहां पे सेकेंडरी सेक्टर, सिंपल सी बात है, जहां पे सेकेंडरी सेक्टर सबसे ज्यादा डेवलप्ड है, प्राइमरी सेक्टर बीच में है और दूसरे नंबर पे आता है टर्शरी सेक्टर। ये हम एक क्वेश्चन में देख चुके हैं कि यहाँ पे सबसे ज्यादा डेवलप्ड जो सेक्टर है वो सर्विस सेक्टर है या टर्शरी सेक्टर है। गुजरात के अंदर सेकेंडरी सेक्टर सबसे प्रायर है, ठीक है, सबसे प्रायर कौन सा है? Secondary sector. Jharkhand के अंदर माइनिंग होती है, मतलब वहां पर प्राइमरी सेक्टर होगा, और छत्तीसगढ़ में भी प्राइमरी सेक्टर होगा। तो यहाँ गुजरात इसका राइट आंसर होगा हमारे लिए, क्योंकि गुजरात में बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं। सो यहाँ पे इन सभी में से गुजरात सबसे सटीक है। 2020 क्वेश्चन पूछा गया हिमाचल प्रदेश में, अच्छा क्वेश्चन था। चलिए 171th question पे आ जाते हैं और कह रहा है ये इकोनॉमिक सर्वे इनमें से कौन सा किसके थ्रू पब्लिश्ड होता है एनुअली। हिमाचल प्रदेश में पूछा गया है इकोनॉमिक सर्वे किसके थ्रू यहां पे पब्लिश होता है, पब्लिश होता है। ओके, यहां पर देखो थोड़ा सा मैं कंफ्यूज इसलिए हुआ क्योंकि मुझे ऑप्शन में यहां पर एनएसएसओ दिख रहा है। एनएसएसओ डेटा कलेक्शन का काम करता है, ये याद रखें आप, डेटा कलेक्शन का काम ये करेगा। इसने क्वेश्चन में पब्लिश करने के लिए कहा है, ठीक है। तो एनएसएसओ बहुत इंपॉर्टेंटली तुम जानते हो कि हर बार हमने आंसर्स में इसको दिया है, बहुत सारे बच्चे एनएसएसओ देख करके यहाँ पे टिक करके आ जाएंगे, लेकिन गलत हो जाएगा ये। यहां पे सबसे सही आंसर मेरे हिसाब से इकोनॉमी को बताने के लिए यहां पे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है। Ministry of finance, finance department he data देगा आपको, उस डेटा के हिसाब से ही आप सही या गलत मानेंगे। तो यहाँ पे ministry of finance would be right answer. देखो कितना सा अंतर था यहाँ पे डेटा कलेक्शन और पब्लिश का। तो यहां पर अगर आपने किया होता डी तो आप सही होते। हिमाचल प्रदेश जिंदाबाद। The efforts made to increase the farm production in the order to meet the growing demand of increasing population is called what? इनमें से हरियाणा 2020 के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ है। इसने कहा कि एफर्ट्स लगाए जाते हैं कि फार्म प्रोडक्ट को इंक्रीज किया जाए जिससे कि बढ़ती हुई डिमांड को पॉपुलेशन की मीट किया जा सके। इसको क्या कहा जाएगा? क्या ये एग्रीकल्चर क्वांटेंट है, क्या ये एग्रीकल्चर डीजनरेशन है, क्या ये डेवलपमेंट है, क्या ये इंडेक्स है? देखो यार, इसने क्या कहा, आप कई बार क्या होता है बड़े टर्म्स आप जब पढ़ते हैं ना, बड़े टर्म्स को पढ़ते ही आपके दिमाग में कई सारे सवाल आ जाते हैं, कई सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ जाती है। यहाँ पर बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन बोला है इसने, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को बढ़ाना है, फार्म प्रोडक्शन को बढ़ाना है, तो वो क्या कहलाएगा? तो सीधा सीधा यहाँ मुझे दिख रहा है कि इसको एग्रीकल्चर डेवलपमेंट कहेंगे। क्यों? क्योंकि डेवलपमेंट कर रहे हो आप, सीधा सा क्वेश्चन है और सीधा सा जवाब है। लैंग्वेज थोड़ी टफ थी बट इसका जवाब सीधा है, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट कहलाएगा ये। ऑप्शन सी के साथ आप जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि which of the following reflects the situation where a person is employed but do not contribute in adding to the total product. बहुत अच्छा क्वेश्चन और कई बार इसके बारे में पूछा भी गया है, कई बार इसके बारे में आप डिस्कस भी कर चुके हैं आप और मैं। देखो इसने कहा एक खेत है, एक खेत में ऑलरेडी 5 लोग काम कर रहे हैं, एक छठा आदमी भी आ जाएगा तो इस खेत पे जितना प्रोडक्शन हो सकता है उतना ही तो प्रोड्यूस करेगा। आदमी बढ़ा दोगे आप तो ये ज़रूर हो सकता है कि काम जल्दी हो जाएगा, बट इसका ये मतलब थोड़ी है कि आपका प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। तो इसने वही कहा कि कंट्रीब्यूट नहीं करता है, टोटल प्रोडक्शन में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होता, तो इसको क्या कहेगा, क्या कहा जाएगा, सॉरी, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक, क्यों? क्योंकि इस तरह का अनएम्प्लॉयमेंट आपको एग्रीकल्चर सेक्टर में देखने को मिलता है जहां पे पर्सन आपको एम्प्लॉयड दिखता है बट उसका वैल्यू कुछ नहीं होता। So here the option B represents the right answer and Haryana 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन। इसने कहा ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन प्रिपेयर करता है? दिल्ली के अंदर पूछा गया है तो प्लानिंग कमीशन करता है क्या, International Monetary Funds, World Health Organization, United Nation Development Programme, UNDP। UNDP सही है आंसर इसका। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट UNDP के थ्रू रिप्रेजेंट होती है। दिल्ली 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन था। The production unit producing shoe comes under what? The production unit producing shoe, जूता बना रहे हैं तो वो किस में आएगा? प्राइमरी में आएगा, सेकेंडरी में आएगा, टर्शरी में आएगा, none of the above. Delhi 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब जूता किससे बन रहा है? मशीन से बन रहा है, चलो छोड़ो मशीन भी नहीं, कोई लोग कहेंगे कि सर हाथ से भी तो बन सकता है। तो प्राइमरी क्या नेचर से हमें मिल रहा है? नहीं, उसमें आपके एफर्ट्स तो लग ही रहे हैं, कारीगरी तो लगी रही है, तो सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट होगा। आपको जाना है बी के साथ। Yellow card is issue to what? Okay, yellow card Chandigarh 2020 में अच्छा क्वेश्चन है। People above poverty, people below the poverty line, people in government jobs, people in private sector.
देखो, आपको कंसीडर अगर नहीं किया जाता पॉवर्टी लाइन से ऊपर तो आपको येलो कार्ड दिया जाता है क्या? नहीं दिया जाता सर। जो गवर्नमेंट जॉब में होते हैं उनको येलो कार्ड देते हैं क्या? नहीं दिया जाता सर। जो भी पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं उनको येलो कार्ड दिया जाता है, मतलब बिलो पॉवर्टी लाइन अगर हैं तो उनको येलो कार्ड दिया जाएगा। प्राइवेट सेक्टर का भी कोई लिंक नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट होगा। चंडीगढ़ 2020 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन था। प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना कब चालू हुई? ये क्वेश्चन ऑलरेडी एक बार पहले भी आया था, चंडीगढ़ में रिपीट हुआ है 2020 के अंदर। इसका मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख के जाओगे तो कोई ना कोई क्वेश्चन तो आपको जरूर मिलेगा ही मिलेगा। ओके, वापस से कहाँ चला गया भैया, देखते हैं, एक सेकंड दो। हाँ, आ गए हम वापस से। सो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a person is considered poor if his or her income level falls below a given what। ठीक है, इसने कहा कि एक पर्सन को पुअर कंसीडर किया जाता है अगर उसका इनकम का जो लेवल है वो कम होता है। चंडीगढ़ 2020 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। Minimum level necessary to fulfil the needs, maximum बोला, मिनिमम लेवल बोला, fulfil the basic needs, A and B, level below per capita income to the country. इसने कंसीडर किया है पुअर किसको, तो पुअर कंसीडर किया है किसको, एक सेकंड रुके। जब आप मिनिमम लेवल आपकी जरूरतों का पूरा नहीं कर पाते, बेसिक नीड्स का, रोटी कपड़ा मकान अगर पूरा नहीं कर पाते तो आपको पुअर कंसीडर किया जाएगा। तो यहां पर राइट आंसर हमारे लिए होगा बेटा बी। ठीक है, चलिए यहां पर नेक्स्ट के ऊपर बात करते हैं। इसने कहा है match the following, electricity bill, computer और लेबर। इसने ओके, यहां पर तीन टाइप की कैपिटल इसने बोला, working capital, human capital and fix capital. तो लेबर आपका ह्यूमन होता है तो इसको कंसिडर किया जाता है आपका ह्यूमन कैपिटल में। कंप्यूटर आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल बार बार आएगा, जो खर्चा बार बार आएगा उसको हम कंसिडर करते हैं वर्किंग कैपिटल में। और कंप्यूटर एक बार खर्चा हो गया, हर बार आपको उस पर खर्चा करने की जरूरत नहीं है। तो यहां पर मैच कर सकते हैं अपन ए, बी और सी को 1, 2 और 3 से। तो यहां पे हमारे सामने सी को तो मैच कर दो आप 2 से, तो सी को मैच कर दो 2 से, सी को मैच कर रहे हैं 2 से, क्या ए थर्ड से मैच हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है, तो ऑप्शन बी हमारे लिए राइट होगा। चंडीगढ़ 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल सा प्रश्न था। मिक्स इकोनॉमी का मतलब किसी इकोनॉमी में क्या होता है, बिहार के अंदर बोला गया है। Mixed economy means an economy where there is what? Existence of capitalism, privatization, liberalization, globalization, existence of both public and private sector, growing crop along with rearing animals. Mixed economy. Mixed economy का मतलब इसमें से क्या होता है?
जिसमें प्राइवेट सेक्टर भी हो और पब्लिक सेक्टर भी हो। क्यों? क्योंकि ये तो काम करेगी सोसाइटी की डेवलपमेंट के लिए और ये काम करेंगे प्रॉफिट मेकिंग के लिए। तो यहाँ पे दोनों सेक्टर होंगे बेटा। यहाँ पर सी ऑप्शन के साथ अगर आप जाते हैं तो करेक्ट होगा कि यहाँ पर दोनों ऑप्शन, दोनों ऑर्गेनाइजेशन एक साथ मिलकर काम करती है, पब्लिक भी और प्राइवेट भी। इसका फायदा क्या कि गवर्नमेंट वाले तो फोकस करेंगे सोसाइटी के डेवलपमेंट पे और प्राइवेट वाले काम करेंगे प्रॉफिट मेकिंग पर। सो ये बिहार 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन था, मेरे हिसाब से आपने इसका आंसर किया होगा सी। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कहता है कि इसमें से which of the following statement is about sustainable development is और आर करेक्ट. हरियाणा 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कहता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। The word sustainable development come into existence in the year 1987। ये बात सही है, ये सही है बात। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब होता है डेवलपमेंट करना है, आज के प्रेजेंट नीड्स को फुलफिल करना है, लेकिन आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए फ्यूचर जनरेशन के साथ में अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए। ये बात भी बिल्कुल सही है। और जो ब्रिंटलैंड्स हैं, commission is related to the sustainable development, ठीक है, ब्रिंटलैंड कमीशन रिलेटेड है सस्टेनेबल डेवलपमेंट से, ये बात भी सही है। इसका मतलब तीनों ही ऑप्शन सही हैं, तीनों ही ऑप्शन सही हैं। ऑप्शन डी के साथ अगर आप जाते हैं तो आप करेक्ट हैं। हरियाणा 2020, इसने कहा कि which of the following does not belong to the primary sector, इनमें से कौन सा प्राइमरी सेक्टर से रिलेटेड नहीं है। आसाम 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। फॉरेस्ट्री आता है, माइनिंग आता है, एग्रीकल्चर आता है, कंस्ट्रक्शन नहीं आता क्योंकि मशीन का यूज हो जाता है इसमें, तो डी के साथ। गुड्स एंड सर्विस टैक्स किस टाइप का टैक्स होता है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स किस टाइप का टैक्स होता है? कंज्यूमर से डायरेक्ट लिया गया टैक्स होता है, लेकिन अगर इसको डिटेल में आप पढ़ेंगे तो कंज्यूमर से डायरेक्ट तो ले रहे हैं, लेकिन उसमें बहुत सारे स्टेप्स होंगे। इसके अंदर मैन्युफैक्चरर का टैक्स भी आ जाएगा इंक्लूड होकर के, कंज्यूमर्स का भी आ जाएगा, इसके अंदर आपके जो सेलर है उसका भी आ जाएगा, ठीक है। तो जीएसटी एक टाइप का इनडायरेक्ट टैक्स होता है जो आपसे, जो कंज्यूमर से डायरेक्टली लिया जाता है, अलग अलग स्टेप्स में ना जा करके। देखो इसको सिंपल सा बताता हूं मैं, पहले क्या होता था, पहले वैट लगता था। मैंने अभी आपको एक एग्जांपल दिया था, लकड़ी का वो लट्ठा, फिर उसकी प्लाईज, फिर उसका सोफा सेट, ये एग्जांपल दिया। इसकी वैल्यू में जितनी बार ऐड ऑन होगा, पहले वो 500 का बेचा था, फिर 1500 का बेचा, फिर वो 5000 का बेचा, जितनी वैल्यू ऐड होगी उतना आपका टैक्स लगेगा, वो होता था वैट। अब इसमें होता क्या था, कोई टैक्स देता ही नहीं था। अब इन्होंने कहा कि तुम कुछ मत करो, प्रोडक्ट जब बिकेगा ना तो उस पर फाइनल टैक्स लगा देना आप, तो आप तक जो प्रोडक्ट आएगा, मतलब कोई सेलर के पास, पहले क्या करते थे, सेलर बोलते थे हमने खरीदा ही नहीं है। तो अब की बार क्या होता है, जब वो सेल करता है ना कोई, उसको आपने कुछ नहीं करना, जब भी कोई पर्सन सेल करेगा कोई भी चीज तो उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा, चाहे वो रॉ मटेरियल सेल कर रहा हो, 500 रुपए का वो लट्ठा जब वो बेच रहा है ना तो उसने वहीं टैक्स दे दिया, 500 रुपए के लट्ठे को जब वो ऐड होके आया तो अगर एक बार उसने टैक्स दिया तो दोबारा टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनली जो टैक्स लिया जाता है वो कंज्यूमर से लिया जाता है, जीएसटी, ठीक। तो यहाँ पर इसको बार बार फिर वो जीएसटी रिटर्न भी हो जाता है, है ना, अलग अलग कॉमर्स का पार्ट है। तो देखो यहाँ पे इसका आपको इनडायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल माना जाता है जो कंज्यूमर से लिया जाता है। तो यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्स का ये पार्ट है। आसाम 2020। फादर ऑफ इकोनॉमिक्स किसको कहा जाता है? फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहा जाता है एडम स्मिथ को, ये बात तुम हमेशा से जानते थे, ठीक। आसाम 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब एडम स्मिथ अगर आपने किया होता तो आप सही होते। इस तरीके से हमने कुछ क्वेश्चंस देखे, अगली क्लास में और देखेंगे। आज के लिए मेरे हिसाब सफिशिएंट है, ठीक है। तो आज इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और डिस्कस करते हैं इसके आगे। Thank you so much.